पीए मोधी के ड्रीम प्रोजेक्ट टनकपूर पिथोरा गढ़ आल वेदर रोड दो साल में तयार करने का लक्ष रखा गया है जिसको लेकर इन दिनों आल वेदर रोड का निर्मान कार्य तेजी से हो रहा है वही नैशनल हाइवे के चीफ इंजिनियर का कहना है कि आल वेदर रोड का कार्य नवंबर 2019 तक पूरा कर लिया जाएगा जिससे 150 किलो मीटर बॉडर की इलाकी में याता याद काफी सुगम हो जाएगा वही विभागिया अधिकारियों के साथ रोड कटान का मुआयना करने के बाद चीफ इंजिनियर ने अधिकारियों को कई जरूरी दिशा निर्देश भी दिये पंजाब केसरी टीवी के लिए पिथोरागड से यश्वंत माहर की रिपोर्ट